Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपसे बात करेंगे एक और एक्सपीरियंस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एक्सपीरियंस है हमारा हावड़ा और आसनसोल सेंटर वालों के लिए स्पेशली, क्योंकि वहाँ से जो आपको अपडेट नई नहीं आ रही वही हम आपको बताने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। ये हमारे एक साथी स्टूडेंट्स का है जिन्होंने हमें अपना एक्सपीरियंस शेयर किया शाम को, तो हम आज आपको उसकी चर्चा करने वाले हैं कैसे और कैसे आपको तैयारी करनी है और क्या करना पड़ता है ट्रेड टेस्ट में पास होने के लिए। शुरू से लेके हम बताएंगे दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने Smart Naukri चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Smart Naukri चैनल पे आपको लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों, Smart Naukri चैनल पे जब भी कोई नई वैकेंसी आती है सरकारी की, तो उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन जो है आपको Smart Naukri चैनल पे मिल जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आसनसोल और हावड़ा सेंटर वाले जो ग्रुप सी वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, ग्रुप सी का सेंटर जो है वेस्ट बंगाल में गया है। तो वहाँ के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए इस वीडियो को जो है अंत तक देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि शुरू से लेकर आप जब अंत तक देखते हैं तो आपको काफ़ी कोई चीज़ सीखने को मिलती है और कोई भी स्टेप आप छूटता नहीं आपसे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला स्टेप वो है कि आपको सेंटर पर पहुँचना है। जी हाँ दोस्तों, सेंटर पर पहुँचने के लिए आपको क्या करना है, आप बाई ट्रेन से ही जा सकते हैं, क्योंकि एक ही ऑप्शन, अगर आप लोकल हैं यानी कि वेस्ट बंगाल में, तो आप बस वगैरह ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर अगर आप इस अदर स्टेट से आ रहे हैं तो आपको क्या है, बाई ट्रेन से आना होगा। उसके बाद दोस्तों वहाँ पर जाके एक, एक दिन पहले आपको विजिट करना होगा। जी हाँ दोस्तों, कोई भी स्टूडेंट हो ऐसा मत सोचिएगा दो घंटा चार घंटा पहले पहुँच रही है कोई ट्रेन और आपका सेंटर का जो एग्ज़ाम टाइम है जो आपका ट्रेड का, वो अगर चार घंटा पहले है तो आप ये मत सोचिएगा कि आप टाइम पर पहुँच जाएंगे। जी नहीं दोस्तों, क्योंकि इस समय ट्रेन बहुत लेट चल रही है और काफ़ी लोगों को दिक्कत हो रही है। और सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ट्रेन का इशू तो सेकेंडरी है, प्राइमरी क्या वर्ड है, क्योंकि प्राइमरी ये है कि अगर आप लगातार सफ़र करते हैं, कोई भी आपको पता होगा ट्रेन से सफ़र करते हैं तो भले ही आपका रिजर्वेशन हो, चाहे वो एसी हो, चाहे फर्स्ट टायर ही क्यों ना हो, लेकिन आपको पता है कि ट्रेन का सफ़र ऐसा होता है कि आपकी बॉडी को थका देता है। यानी कि जब आप थक जाते हैं तो आपका माइंड भी थकने लगता है, और उसी में अगर आप चार घंटे बाद अगर आपका ट्रेड टेस्ट होगा तो आप समझ सकते हैं आप कितना कॉन्शियस रहेंगे, मतलब कितना कॉन्सेंट्रेशन कर सकते हैं अपने जो ट्रेड है आपका उसके ऊपर। चाहे आपका कोई भी ट्रेड हो, चाहे वो water carrier हो, चाहे सफाई वाला हो, चाहे बार्बर हो, कोई भी ट्रेड हो, लेकिन आप कितना उसमें कॉन्सेंट्रेट कर सकते हैं ये आप खुद से जानते होंगे कि अगर आपका बॉडी और दिमाग थक जाए तो आप कितना ज़्यादा उस पर फोकस कर सकते हैं। इसलिए मैं आपसे हमेशा कहूँगा कि आप एक दिन पहले विजिट करना होगा आपको, एक दिन पहले आप विजिट कर लीजिए, अपना सेंटर चेक कर लीजिए, उसके बाद आसपास सामान देख लीजिए क्या क्या अवेलेबिलिटी है वहाँ पर, खाने पीने की क्या सुविधा है, उसके हिसाब से आप अरेंज करके जाइए। क्योंकि दोस्तों आपको जो एग्ज़ाम सेंटर जो आपका दिया है वो आपको ऐसे बैठा दिया जाएगा। अब आपको पता है चार सौ से लेके पाँच सौ स्टूडेंट जितने भी आते हैं, मतलब ये अप्रॉक्सीमेटली है दोस्तों, तो चार सौ पाँच सौ स्टूडेंट को एक साथ तो बैठ, अ, मतलब ट्रेड होगा नहीं, आपको पता है। तो इतने बच्चों को एक साथ होगा नहीं, तो इतने बच्चों को एक साथ नंबर भी नहीं आएगा, तो इन्हें क्या है बैठना होगा, ऐसे रो बना के बैठाया जाता है। तो आपको खाने पीने के लिए अंदर कोई सुविधा है नहीं, इसलिए आपको जो है बाहर से कुछ सामान लेके जाना होगा, जैसे बिस्किट्स, पानी, कोल्ड ड्रिंक्स या फिर आप जूस वगैरह लेते हैं, जो चीज़ आपको लगता है कि यहाँ से प्रोटीन है जो है, ताकि आपका जो दिमाग है, आपका शरीर का संतुलन है जो बना रहे। तो ये चीज़ें आपकी हो गई खाने पीने की, ट्रेड सेंटर पहुँचने की। अब हम बात करेंगे डॉक्यूमेंटेशन की। डॉक्यूमेंटेशन में मैं हमेशा स्टार्ट करता हूँ जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उस पर। जी हाँ दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है डॉक्यूमेंटेशन में, वो होता है आपका एडमिट कार्ड, यानी कि आपका एडमिट कार्ड जो है सबसे पहले आपको रखना है साइड में। तो एडमिट कार्ड को आप साइड में रख लीजिए। एडमिट कार्ड के बाद नंबर दो पे जो चीज़ आती है वो है आपका आईडी कार्ड। जी हाँ, आपके पास अगर आइडेंटिटी कार्ड नहीं होगा तो आपको एडमिट कार्ड का कोई मतलब नहीं रह जाता, क्योंकि वहीं से आपको मैच करके ओरिजिनल से चेक करते हैं आपका डेट ऑफ बर्थ, नाम, पापा का नाम, आपके डैड का नाम। तो ये सब चेक करने के बाद जो है आपको अंदर एंट्री मिलती है। नंबर तीन पे आ जाते हैं हमारा जाति प्रमाण पत्र, यानी कास्ट वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। जैसे मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे ईडब्ल्यूएस वाले हों, कोई भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको उसका जो है ओरिजिनल मार्कशीट लेके जाना होगा। ज़ेरॉक्स कॉपी तो आपको रखनी है दोस्तों हमेशा, जितना ही मैं आपको बता रहा हूँ सभी के दो कॉपी कराना है, यानी कि एक बंच आपके पास हमेशा एडवांस में रखिए और एक बंच अपने सामने वाले को दीजिए। जब वो ज़ेरॉक्स के बाद ओरिजिनल मांगेंगे तभी आपको दिखाना है, लेकिन आपको कैरी करना पड़ेगा। तो ये हो गया आपका कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में लेके चर्चा। तो अब हो गया आपका मार्कशीट के बारे में बात कर लिया मैंने कि मार्कशीट में आपको दसवीं बारहवीं का जो मार्कशीट है वो लगेगा। तो ये हो गया आपके डॉक्यूमेंटेशंस ओके। उसके बाद उसके बाद क्या हो रहा है दोस्तों, वहाँ पे आपको एक टेबल होगा जिस पे कुछ सामान रखे होंगे, मसाले। फ़िलहाल तो आपने मसाले के वीडियो बहुत देख लिए हैं, बट अभी क्या चेंजेस हो रहे हैं, आपको यहाँ पे दाल रखी जा रही है। जी हाँ, कितनी प्रकार की दालें होती हैं, क्या नाम होते हैं उनको, तो आपको वो देखना है, हाथ में लेना है, उसका नाम बताना है। यानी कि आप जो है अगर water carrier के ट्रेड में आए हैं तो आपको इतना नॉलेज होना चाहिए कि कौन सी दाल क्या है, क्या नाम है उसका, स्टैंडर्ड नाम। स्टैंडर्ड मैं इसलिए कहता हूँ कि आपका लोकल में क्या नाम है उससे कोई मतलब नहीं। स्टैंडर्ड यानी कि सेंट्रल जो गूगल पे आता है हमारे देश का, जो जब लिखते हैं कि हिंदी में नाम बताइए दालों के, तो जो लिस्ट आती है वो नाम होता है स्टैंडर्ड, यानी कि हिंदी भाषा में जो सेंट्रलाइज होता है। तो आपके लोकल में कुछ भी आप कह सकते हैं, चाहे कोई कोई भी स्टेट हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे मुंबई हो, चाहे लातूर हो, चाहे अदर स्टेट हो, यूपी हो, बिहार हो, तो हर जगह अपने अपनी कुछ भाषाएँ होती हैं। बट आपको क्या करना है, स्टैंडर्ड भाषा में पढ़ना है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दो में से आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं जो आपको सुविधाजनक लगे। उसके बाद मसालों के नाम भी लिख रखे होंगे, वहाँ पे मसाले रखे होंगे, मसालों के नाम तो आपको बताना है। तो मसालों में आपको क्या है, खड़ा मसाला भी होगा, पीसा मसाला भी होगा, तो दोनों किस्म के मसाले हैं और दोनों ही मसालों आपको छूना है, देखना है, बस बताना है उसका नाम। आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट का समय मिल रहा है दोस्तों, तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। तो आपको क्या करना है, पूरा जो है स्टडी करना है सारे मसालों के नाम। सारे मसाले कितने हैं, अस्सी प्रकार के मसाले हैं।
हमारे चैनल पर मैंने एक वीडियो में डाला है दोस्तों, पूरे के पूरे अस्सी प्रकार के मसाले आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। और आपको आपको चार्ट वगैरह लेना है, क्योंकि आप स्कूल में अगर जानते होंगे कि छोटे बच्चे जो पाँचवीं छठी में पढ़ते हैं उनको चार्ट पेपर्स मिलता है। तो चार्ट पेपर में यहाँ पे क्या होता है, सभी मसालों के नाम लिखे होते हैं और पिक्चर होते हैं उनके। तो पाँच छः रुपये का आता है, तो आप वो भी जाके प्रिफेर कर सकते हैं। आपको जो पसंद हो, आप जिस हिसाब से पढ़ना चाहते हैं वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपके क्या मसालों के नाम, सब्जियों के नाम, दालों के नाम, ये सब चीज़ें आपको वहाँ से मिल जाएंगे और आप वहाँ से आसानी से पढ़ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद ये है हमारा फर्स्ट राउंड, इसे हम ओरल राउंड कहते हैं। तो ये ओरल राउंड जो है, यानी कि आपको उसमें कुछ करना नहीं, बस देखना और नाम बताना है। तो ये ओरल राउंड जो है कंप्लीट होने के बाद जो है आपको सेकेंड राउंड में एंट्री मिलती है। सेकेंड राउंड के आते आते दोस्तों कम से कम जो है चालीस प्रतिशत स्टूडेंट छट जाते हैं, यानी कि फर्स्ट राउंड में ही चालीस प्रतिशत लोग फेल हो जाते हैं। अब बताइए, इतनी बड़ी संख्या में स्टूडेंट अगर पहले ही राउंड में फेल हो जा रहे हैं तो जो ट्रेड है उसके लिए कितने स्टूडेंट फेल होंगे। इसीलिए दोस्तों चार सौ में से मात्र दस से लेके बारह स्टूडेंट पास हो रहे हैं। तो आप समझ ही सकते हैं कितनी बड़ी मात्रा में जो है छटाई हो रही है। नंबर दो पे आ जाते हैं हमारा ट्रेड के लिए। अब ट्रेड के लिए क्या है, अभी बातें बदल गई हैं दोस्तों, काम बदल गया है। जी हाँ, आपने अभी तक काफ़ी वीडियोस में देखा होगा कि आटा सानने को दिया जा रहा है, रोटी बनाने के लिए दिया जा रहा है, ऑमलेट आपसे बनवाते थे पहले दिल्ली कपूरथला में। अभी भी यहाँ पे कुछ है ऐसे समटाइम्स आपकी सीरीज़ में आ जाता है, लेकिन अब जो नया ऐड ऑन हुआ हम उसके बारे में बात करेंगे। अब जो नया ऐड हुआ है वो हुआ है खीर। खीर कैसे बनानी है, दाल कैसे बनाना है, चावल कैसे बनाना है आपको, कढ़ी कैसे बनाना है, पूड़ी कैसे छानना है आपको। तो ये सब जो नई नई चीज़ें आ रही दोस्तों, ये आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपको समय मिलता है, सफिशिएंट समय है, यानी पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाएगा। तो पंद्रह मिनट में आपको खीर बनानी है, दाल बनानी है, दोनों अलग अलग है, एक ही चीज़ बनानी होगी आपको, चाहे तो खीर बनाइए या तो दाल बनाना होगा, जो आपका एग्जामिनर आपसे कहेगा। तो इसमें क्या है कि आपको जो है सामान दे दिया जाएगा। जैसे मैं आपको खीर की बता देता हूँ। खीर के समय क्या कहते हैं, आपको सामान दे दिया गया, दूध, चावल और बाकी की जो सामग्री है रेसिपी की, आपको सब कुछ मिल जाती है। उसके बाद आपको पंद्रह मिनट का समय दे दिया जाता है, टाइमर सेट कर दिया जाता है, उसके बाद आपको बना के देना होता है। तो इस चीज़ में इंपॉर्टेंट ये है कि आप कितनी सफाई से जो है खीर बनाते हैं वो देखना है, साफ़ सफाई से कैसे उसको रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे खीर बनाते समय गिर जाता है ज़मीन वगैरह पे या फिर आपकी गैस वगैरह पे, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। हम बात करते हैं अब दाल के बारे में। तो दाल को बनाते समय इंपॉर्टेंट क्या है, दाल को पहले साफ़ कीजिए अच्छे से। सबसे पहला काम तो दाल को साफ़ कर लीजिए, धो लीजिए अच्छे से, क्योंकि आपको पता है दाल क्या है, कई जनों के हाथों से आती है, गोनी से आती है, काफ़ी कस्टमर्स को चेक करते हैं, छूते हैं, फिर रख देते हैं, तो काफ़ी उसमें जो है गंदगी लग जाती है। इसलिए पहला काम आपको क्या करना है, दाल को अच्छी तरह से साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद अब दाल में आपको नॉर्मल पानी जितना है आपको अगर दो से तीन आदमी या चार आदमी के लिए बनाने का आ गया, उसके हिसाब से आप पानी डालिए।
दाल में। उसके बाद आपको नमक डालना है, आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कितना पानी है और कितना वो। उसके बाद अगर आप मसाला थोड़ा यूज़ करते हैं तो हल्का सा मसाला डाल दीजिए, ऑयल डाल दीजिए। आप देखिए दाल बनाने का आपका अपना रेसिपी होता है, सब अपने अपने हिसाब से बना सकते हैं दोस्तों। तो आपका जो सफिशेंट लगे कि मतलब जहाँ से आप सीखे होंगे, ज़रूरी नहीं कि सेम टू सेम को आप वो कीजिए, आप अपने हिसाब से बनाइए। दाल जितना अच्छी टेस्टी होगी, लोगों को सिर्फ टेस्ट से मतलब है, आपकी रेसिपी से नहीं, क्योंकि रेसिपी तो आपकी बाद में पूछ चेक की जाएगी। फ़िलहाल तो आपका जो है टेस्ट है चल रहा है ट्रेड का, तो आपको जो है बना के बस दिखाना है और एग्जामिनर आपको वो टेस्ट करेगा चम्मच लेके। जब वो चम्मच लेके टेस्ट करे तो उसको लगना चाहिए कि वाकई दाल में दम है, तब जाके आप जो है राउंड क्लियर करेंगे। अगर आप पास होते हैं ये भी राउंड, सेकेंड राउंड, जी हाँ, तो आप ये मत सोचिए कि आपका बस सिलेक्शन हो गया, नहीं, तब आपको अगर आपने दाल बनाया है तो आपको खीर बनानी पड़ेगी, अगर आपने खीर बनाया है तो आपको चावल बनाना पड़ेगा, समटाइम्स कढ़ी दे देते हैं, कभी कभी पूड़ी छानने को दे देते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब आपको करनी पड़ती हैं। कम से कम अगर आप चार, जी हाँ दोस्तों, चार स्टेप क्लियर करते हैं तब जाके आपका जो है ये चार सौ में से आप में एक स्टूडेंट में आपका नाम आ जाएगा। जी हाँ, अगर आप चार स्टेप क्लियर करते हैं तो फर्स्ट राउंड आपने क्लियर किया, सेकंड राउंड क्लियर किया, उसके बाद भी आपको दो राउंड और क्लियर करने होते हैं, और ये दो राउंड क्लियर करने के बाद तब जाके जो है आपका सिलेक्शन होता है आरपीएफ के ट्रेड के डीवी और मेडिकल के लिए। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको फोकस करनी है। अंडे के बारे में मैंने आपको फिर से एक बार बता देता हूँ, ऑमलेट आपको कैसे बनाना है। गोल होना चाहिए ऑमलेट, टूटना नहीं चाहिए, ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। ऑमलेट में क्या क्या डाला जाता है पहले वो पढ़ लीजिए। कांदा कितना डाला जाता है, मतलब प्याज, नमक, मसाला, हल्दी, जो भी रेसिपी है अंडे का आप उसको पहले लिख डाउन करके, नोट डाउन करके घर पे प्रैक्टिस कीजिए, खुद भी खाइए और अपने दोस्तों को भी खिलाइए, जैसे भी आप जिसके साथ रहते हो, कैंपस में रहते हो या फिर हॉस्टल में, आप प्रैक्टिस कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप खाना बनाने की कोशिश कीजिए। अगर आप नहीं बनाते रोज़ तो आपसे आप स्टार्ट कर दीजिए। रोटी बनाने के लिए अगर आपको दे दिया जाता है तो आटा पहले सानना सीखना होगा आपको। एक मिनट में आपको समय में सौ ग्राम जो है आपको आटा सानना पड़ेगा। तो ये आपका रोटी बनाने वाला प्रोसीजर है, इसको भी आपको फोकस करना है। आटा इसे सानना कि आपका एग्जाम चेक करेगा कि वाकई इससे रोटी बन सकती है नहीं। एक मिनट के अंदर आप ऐसे आटे में पानी मिक्स करके गीला वीला या सूखा नहीं दे सकते। तो ये चीज़ें आपको बहुत फोकस करनी होगी। प्रैक्टिस पे ही आपको जो है इसमें सफलता मिल सकती है दोस्तों, क्योंकि बिना प्रैक्टिस के जो है आप एक दो दिन में जो है इसे सीख नहीं सकते, बहुत टफ है ये। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा एक्सपीरियंस से। ये हमारे स्टूडेंट का एक्सपीरियंस था जो हमने उनसे बात किया था टेलीफोन पे, और जो एक्सपीरियंस हमने उनसे लिया और वही चीज़ आपको शेयर की। तो दोस्तों आसनसोल और हावड़ा सेंटर वाले आपको सभी को पता चल चुका होगा कि किस प्रकार जो है नई नई चीज़ें ऐड ऑन हो रही है, और जैसे ही हमारे पास और भी वीडियोज़ आते रहेंगे जो हमारे स्टूडेंट हमसे शेयर करेंगे, हम आपको अपलोड करते रहेंगे। तो मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.